हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे क्लास एट्थ के third chapter understanding quadrilaterals. Last video में हम हम लोगों ने 3.1 का एक क्वेश्चन कर लिया था और थोड़ा QUADRILATERALS का बेसिक्स जाना था। आज हम लोग 3.1 के आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। सेकंड क्वेश्चन जो है एक्सरसाइज नंबर 3.1 और सेकंड क्वेश्चन क्या बोला है क्वेश्चन में, how many diagonals does each how many diagonals does e does each of the following have। मतलब जो अब नीचे इन्होंने कुछ फिगर्स के नाम दिए हैं, उन्होंने इन्होंने पूछा है कि इसमें कितने डायगोनल्स बनेंगे, तो हम लोग चेक करेंगे। अब इन्होंने बोला है कॉन्वेक्स क्वाड्रिलेटरल। कॉन्वेक्स क्वाड्रिलेटरल क्या बताया था आपको, जो कॉन्वेक्स का मतलब बताया था जो खुला हुआ हो बाहर की साइड। तो क्वाड्रिलेटरल और क्वाड्रिलेटरल क्या बताया था जिस जिसमें फोर वर्टिसेस हो, ठीक है। तो अब हमने एक क्वाड्रिलेटरल ऐसा बना दिया कॉन्वेक्स, ठीक है। और डायगोनल्स क्या बताया था कि कोई भी दो कंसेक्यूटिव साइड्स को अल, दो अल्टरनेट अल्टरनेटिव साइड्स को जोड़ने वाली लाइन क्या होती, डायगोनल्स, दो पॉइंट्स को जोड़ने वाले। सपोज ए बी सी डी हम लोग इसको नाम दे दें, तो ये ए और ए और सी को जोड़ने, ये ए सी डायगोनल है और ये डी बी डायगोनल है। तो एक कॉन्वेक्स क्वाड्रिलेटरल में कितने डायगोनल बने, दो। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पहले सेकंड के ए का। अब इन्होंने बोला रेगुलर हेक्सागोन। हेक्सागोन क्या बताया था, हेक्सा मतलब सिक्स, जिसमें सिक्स वर्टिसेस हो, ठीक है। रेगुलर हेक्सागोन मतलब जो रेगुलर ही बनता है, सिंपल। ये हेक्सागोन बन गया हमारी सिक्स सिक्स वर्टिसेस वाला, A B C D E F, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोगों हम लोग क्या करेंगे, डायगोनल्स करेंगे, जो डायगोनल्स बनाएंगे। ये एक दो तीन चार और फिर एक ये बनेगा पाँच, एक ये बनेगा छः, और ये हो गया ए ई हो गया, ए सी हो गया, बी एफ हो गया, बी डी हो गया, सी ई हो गया, सी ए हो गया, डी बी हो गया, डी ई हो गया, डी एफ बी हो गया, ठीक, एक, एक डायगोनल ये बनेगा यहाँ से सी और बी, ई और बी और ई के बीच में, एक बनेगा एफ और सी के बीच में, और एक बनेगा ए और डी के बीच में। तो यहाँ से कितने, कितने डायगोनल्स बन गए, एक बन गया ए, ए सी ए ई, दो diagonal, B F B D चार डायगोनल, सी ए सी ई छः डायगोनल, ठीक है, और छः डायगोनल हो गए। और फिर उसके बाद एफ और सी, एफ सी ए डी और बी ई, ये न-, हम एक रेगुलर हेक्सागोन में कितने डायगोनल होते हैं, नौ, टोटल नौ डायगोनल्स हो गए। कौन, ए ई ए सी और बी डी बी एफ और सी ई सी एफ, छह डायगोनल ये हो गए, और एक ये ए डी एफ सी और बी ई, नौ डायगोनल हो गए टोटल, टोटल। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, ट्रायंगल। अब ट्रायंगल में कितने डायगोनल होते हैं, ट्रायंगल बोले तो तीन, तीन वर्टिसेस वाला। अब ये हमने तीन वर्टिसेस वाला एक ट्रायंगल बना दिया, ठीक है, लेकिन इसमें डायगोनल कैसे क्रिएट होंगे? डायगोनल क्या होता है, अल्टरनेट, अल्टरनेट साइड आनी चाहिए, मतलब एक साइड छोड़ के कोई भी दो कंसेक्यूटिव साइड्स नहीं आ सकती। अब यहाँ पे क्या डायगोनल बनेगा, यहाँ पे कोई डायगोनल तो बन नहीं पाएगा, पॉसिबल ही नहीं है, तो इसमें नो डायगोनल, इसका आंसर क्या आएगा, नो, एक भी डायगोनल नहीं बनेगा। अब इसका थर्ड क्वेश्चन क्या है, what is the sum of measure of angles of a convex quadrilateral, will this property hold if the quadrilateral is not convex, make a non convex quadrilateral and try. अब इन्होंने बोला है कि एक कॉन्वेक्स क्वाड्रिलेटरल हमें दिया है, उसका सम हमें पूरे, उसका पूरे क्वाड्रिलेटरल का एंगल बताना है, उनके एंगल्स का सम। कल मैंने आपको बताया था कि एक ट्राइंगल के एंगल्स का सम कितना होता है, 180 डिग्री। ठीक है, तो अब ऐसे ही हम लोग करें, ने, देखेंगे। तो पहले हम लोग एक कॉन्वेक्स क्वाड्रिलेटरल ड्रॉ करेंगे। कॉन्वेक्स क्वाड्रिलेटरल क्या है, जो बाहर की साइड खुला हो, ये बन गया ए बी सी और डी। ठीक है, ये, ये क्वाड्रिलेटरल बन गया। अब इसके हमने डायगोनल एक बीच में एक ड्रॉ कर दिया। अब आप लोग देखो ये जो डायगोनल बन गया, तो डायगोनल की वजह से ये क्वाड्रिलेटरल है वो दो इक्वल ट्रायंगल्स में डिवाइड हो गया, ठीक है, ए बी सी डी। अब एक ट्रायंगल क्या बन गया यहाँ पे, एक ट्रायंगल बन गया ए बी सी और दूसरा ट्रायंगल कौन सा बन गया, ए डी सी। और यहाँ पे एंगल कितने हो गए, ये एंगल वन, ये टू, थ्री, फोर, फाइव और सिक्स, ठीक है, ये, ये छह एंगल हो गए। अब हमें पता है कि एक ट्रायंगल का, एक ट्रायंगल के एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री। अब हमें पूरे क्वाड्रिलेटरल का सम बताना है, तो सारे एंगल्स को हमें जोड़ना होगा। Angle one plus angle two plus angle three plus angle four plus angle five plus angle six, ठीक है, ये हुआ। अब एंगल एबीसी में कौन कौन से ट्रायंगल आ रहा है, ए, एंगल एबीसी जो ट्रायंगल है इसमें कौन कौन से एंगल आएंगे, टू, थ्री और फोर। तो हम लोग एक काम करेंगे, ये जो एक ट्रायंगल है और ये दूसरे ट्रायंगल, इन सबके एंगल एक साथ साथ लिख लेंगे। जैसे टू थ्री फोर साथ में आ रहा, angle two plus angle three plus angle four, ये एक ट्रायंगल का हो गया, plus angle one plus angle five plus angle six, ये दूसरे ट्रायंगल का हो गया। अब एक ट्रायंगल का सम कितना है, 180 डिग्री, दूसरे ट्रायंगल का सम भी कितना है, 180 डिग्री, तो टोटल कितना हो गया, 360 डिग्री। यहां से मतलब क्या निकल के आ रहा कि एक कॉन्वेक्स क्वाड्रिलेटरल का जो एंगल, सारे एंगल्स का सम होता है वो कितना होता है, 360 डिग्री, ठीक है। अब इसमें न, एक क्वेश्चन तो हमारा ये हो गया थर्ड में, थर्ड में दो तीन क्वेश्चन दिए हैं। पहला हो गया sum of measures of the angle, तो कितना हो गया 360 डिग्री। दूसरा question, will this property hold if quadrilateral is not convex. अब इन्होंने बोला कि अगर क्वाड्रिलेटरल कॉन्वेक्स नहीं होगा तो भी क्या यही प्रॉपर्टी होल्ड करेगा? सही बात है, करेगा, क्योंकि क्वाड्रिलेटरल तो क्वाड्रिलेटरल है ना, अब चाहे कॉन्वेक्स हो चाहे कॉनकेव, साइड्स तो उसमें वर्टिसेस तो उसमें चार ही आएंगी, एंगल तो उसमें छह ही होंगे, तो इससे कोई डिपेंड, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि क्वाड्रिलेटरल कॉन्वेक्स है या कॉनकेव, उसके जो सारे एंगल्स होंगे उनका सम कितना होगा, 360 डिग्री। अब इन्होंने ब्रैकेट में ये भी बोला है कि make a non convex quadrilateral and try. अब एक कॉन्वेक्स नॉन कॉन्वेक्स क्वाड्रिलेटरल हमें ड्राई ड्रॉ करना है और फिर देखना है नॉन कॉन्वेक्स क्वाड्रिलेटरल कैसा होगा।
ये नॉन कॉन्वेक्स क्वाड्रिलेटरल बन गया। चार साइड है, ठीक है। अब इनको नाम दे दो ए बी सी डी। एक हमने डायगोनल बना दिया, एक डायगोनल बना दिया बी और डी। अब सेम, सेम हमने यहाँ पे किया, यहाँ पे जो एंगल्स हैं उनको भी नाम दे दिया हमने वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, ठीक है। ये हमने एंगल को नाम दे दिया, ठीक है, ये हमने नाम दे दिया। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि हमें क्या पता था कि कोई भी एक ट्राइंगल का साइड्स का जो सम रहता 180 डिग्री है, तो हम लोग करेंगे इन ट्राइंगल बी सी, दो ट्राइंगल यहाँ भी बन रहे हैं, triangle A B D, triangle A C sorry B C और डी, ये दो ट्राइंगल बन रहे हैं, ठीक है। तो हम यहाँ ट्राइंगल ए बी डी में क्या क्या कौन कौन से एंगल है, triangle sorry angle four plus angle five plus angle three. B C D में कौन कौन से हैं, angle six plus angle one plus angle two, ठीक है। इनका सम कितना है 180 डिग्री, इनका सम कितना है 180 डिग्री। अब ये जो क्वाड्रिलेटरल है, क्वाड्रिलेटरल क्या है, ए बी सी डी क्या है, triangle A B D plus triangle B C D है, इसकी वैल्यू क्या है, triangle four plus angle five plus angle six, इसकी क्या है B C D, angle, angle six plus angle one plus angle two, इस पूरे की वैल्यू क्या है 180 डिग्री, इस पूरे की वैल्यू क्या है 180 डिग्री, टोटल वैल्यू क्या आ गई 360 डिग्री। तो हमने नॉन कॉन्वेक्स के लिए भी प्रूव कर दिया कि नॉन कॉन्वेक्स क्वाड्रिलेटरल का भी सम कितना होता 360 डिग्री, ठीक है। आप लोग इतना देखो, ठीक है। अभी हम लोगों ने इतना देख लिया, हम लोग आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्थ की, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या बोल रहा है कि एग्जामाइन द टेबल, एक टेबल दी गई है उसको एग्जामाइन करना है हमें, उसके उसमें जो फिगर्स दिए गए हैं उनको एक ट्राइंगल में डिवाइड करके और फिर उनके एंगल्स का सम बताया गया है, ठीक है। तो फिर ये टेबल हम लोगों को देखना है, आप लोग भी देखो।
अब नीचे से नीचे इसमें एक क्वेश्चन दिया है, what can you say about the angle sum of a convex polygon with number of slides. अब इन्होंने क्या पूछा कि जो सम है, मतलब जितने भी एंगल्स हैं, एक न, मतलब कोई भी कितना भी कितने भी वर्टिसेस का पॉलीगॉन हो सकता है, नंबर ऑफ स्लाइड्स, एक पॉलीगॉन कितनी भी नंबर्स की स्लाइड लेके उसके जितने भी एंगल्स बनते हैं उनका हमें सम बताना है, कैसे निकालेंगे। ठीक है, तो अब हम लोगों ने टेबल देख ली। ठीक है, टेबल में एक तरीका भी दिया गया है कि वो लोग एंगल कैसे निकाल रहे हैं, उन्होंने एंगल कैसे निकाले हैं। ठीक है, तो यहाँ पे एक फॉर्मूला एक दिख रहा है हमें, एंगल, एंगल सम करके देखो, ट्रायंगल, ट्रायंगल दिया है पहला शेप, ट्रायंगल के नीचे स्लाइड्स दी गई हैं तीन, ठीक है, और एक नीचे फॉर्मूला लिखा है ट्रायंगल का, क्या लिखा, three minus two one eighty degree. ठीक है, अब आप जितने भी, जितनी भी फिगर्स देखोगे उनमें एक चीज कॉमन है, ये और ये माइनस टू। चेंज कहाँ पे आ रहा, यहाँ पे, और यहाँ पे भी चेंज क्या आ रहा कि जितने ट्राइंगल्स हैं, मतलब जितनी वर्टिसेस हैं उतना यहाँ पे नंबर आ रहा है। सपोज यहाँ पे एक ट्राइंगल, एक ये शेप दिया है, ये क्वाड्रिलेटरल दिया, तो क्वाड्रिलेटरल में क्या हो रहा, क्वाड्रिलेटरल में फोर माइनस टू हो रहा, ठीक है, और इंटू वन एट्टी डिग्री। ये सेम है, ये सेम है, चेंज कहाँ पे हो रहा है, यहाँ। तो यहाँ से फॉर्मूला जो है, फॉर्मूला डिटरमाइन होके क्या आ रहा, N minus two into one eighty degree. ठीक है, ये हमारा फॉर्मूला निकल के आ रहा, जहां पे एन क्या, एन क्या रिप्रेजेंट कर रहा, नंबर ऑफ स्लाइड्स, या फिर हम लोग बोल सकते हैं नंबर ऑफ वर्टिसेस। ठीक है, तो अब सब, अब यहाँ सिक्स तक तो उन्होंने दिया है फॉर्मूला, मतलब अप्लाई करके दिया है सिक्स तक के पॉलीगॉन का। अब हम निकालेंगे आगे सेवन का। ठीक है, फॉर्मूला ये है एन इज इक्वल टू अगर सेवन है तो से, न, हम लोग फॉर्मूले में इसको पुट करेंगे seven minus two into one eighty degree, seven minus two five into one eighty degree, eighteen five जा नाइन्टी, नाइन हंड्रेड डिग्री। तो मतलब कोई भी पॉलीगॉन जिसकी सेवन वर्टिसेस होंगी उनके एंगल का सम कितना आएगा, नाइन हंड्रेड। ठीक है, अब यहीं पे अगर एन इक्वल टू एट हो एन इक्वल टू एट हो तो क्या होगा, तो eight minus two into one eighty degree, six into one eighty degree, one zero eight zero degree. ठीक है, अगर कोई भी पॉलीगॉन है जिसकी एट साइड एट वर्टिसेस हैं तो उनके एंगल का सम कितना होगा, वन जीरो एट जीरो डिग्री। ठीक है, तो आप तो बस इतना एक ये फॉर्मूला याद रखो, जितने जितने नंबर ऑफ वर्टिसेस होंगी वो हमें यहाँ पे रखना है, minus two into one eighty degree, हम उसके एंगल सारे एंगल्स का सम निकाल देंगे। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is a regular polygon, state state the name of a regular polygon of three sides, four sides और सिक्स साइड्स। अब इन्होंने बोला कि एक रेगुलर पॉलीगॉन क्या होता, ठीक है, रेगुलर पॉलीगॉन क्या होता और उस रेगुलर पॉलीगॉन के हमें नाम बताने जो इन्होंने दिया है कि तीन साइड्स के रेगुलर पॉलीगॉन को हम लोग क्या बोलें, फोर साइड्स के को क्या बोलते हैं और फाइव सिक्स साइड्स वाले को क्या बोलते हैं। ठीक है, तो क्या बताया था कि एक ऐसा पॉलीगॉन जिसकी सारी साइड सेम हो, जिसके जिसकी सारी साइड सेम हो। सपोज एक ट्राइंगल है जिनकी जिसकी तीनों साइड सेम हो, इक्विलेटरल ट्राइंगल, ठीक है, स्क्वायर है जिसकी सारी साइड्स सेम हो। अब तीन साइड्स वाला क्या हो गया, तीन साइड्स वाला तो बता दिया यहाँ पे ट्राइंगल हो गया, और फोर साइड वाला क्या हो गया, स्क्वायर, फोर साइड्स वाला स्क्वायर भी हो गया, क्वाड्रिलेटरल बनता है, क्वाड्रिलेटरल, ठीक है, और सिक्स साइड्स वाला क्या हो जाएगा, रेगुलर हेक्सागोन। ठीक है, ये हो गया हमारा थ्री साइड्स, ये हो गया फोर साइड्स और ये हो गया हमारा सिक्स साइड्स। ठीक है, अब सिक्स क्वेश्चन है, find the angle measures x in the following figures. अब हमें इसमें एंगल्स फाइंड करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, फिगर्स में हमें कुछ एंगल्स दिए हैं और जो हमें नहीं दिया वो हमें फाइंड करना है। हमें एक्स, तो पहला क्या है, पहला फिगर हमें ये दिया है, ये 120 डिग्री, ये x 130 डिग्री और ये 50 डिग्री, 50 डिग्री। हमें इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। हमें पता है कि एक QUADRILATERALS के सारे एंगल्स का सम कितना होता, 360 डिग्री। ठीक है, sum of all angles is equal to 360 degree. अब हम इसको नाम दे ना, नाम दे देते हैं ए बी सी और D. Sum of all angles मतलब angle A plus angle B plus angle C plus angle D is equal to 360 degree. ठीक है, 360 डिग्री। एंगल ए कितना है 130 डिग्री, बी कितना है 120 डिग्री, सी कितना है एक्स डिग्री और डी कितना है 50 degree is equal 360 degree. और सबको प्लस करेंगे तो 130 प्लस 120 प्लस 50 180 300, तो x degree plus 300 degree is equal to 360 degree. अब इसको उस साइड ले जाएंगे, x degree minus 360 minus 300, तो एक्स डिग्री कितना आ गया 60 डिग्री। एक्स की वैल्यू क्या आ गई 60 डिग्री। सारे क्वेश्चन ऐसे ही हो जाएंगे हमारे, जो इसके बाकी के पार्ट बचे हैं बी सी और डी वो भी ऐसे ही हो जाएंगे। बस हमें पत-, पता होना चाहिए कि एक नॉर्मल QUADRILATERALS जो होता है उसका सम कितना होता, पता है हमें 360 डिग्री होता है। ठीक है, अब यहाँ पे हमारी 3.1 एक्सरसाइज खत्म। ये इसमें सेवेंथ वाला जो न, सेवेंथ वाला क्वेश्चन है वो भी सेम है, आप लोग इसको ट्राई करना। और यहाँ पे एक्सरसाइज खत्म होती है, फिर हम लोग बात करेंगे अगली वीडियो में अगली एक्सरसाइज की। आज के लिए इतना ही, thank you, have a nice day. Play करियो।